के आज के एडिशन में व्यूअर्स, ed की मार भी है, मोदी की धार भी है, इंडिया गठबंधन की लड़खड़ाती चाल भी है।
सियावर रामचंद्र की।
भाजपा का प्रवक्ता आता है और देश की बात करने के बजाय धार्मिक नारे लगा रहे हैं। सियावर रामचंद्र भगवान की जय।
ये धार्मिक अच्छा, राम सबके हैं, राम सबके हैं।
अल्लाह अकबर भी बोल दो एक बार।
आज विचारधारा की कोई वैल्यू नहीं बची। एक मिनट में व्यक्ति सेकुलर बन जाता है, एक मिनट में कम्युनल बन जाता है।
इंडिया अलायंस वही है जो पीडीए की बात करेगा, जो जाति जनगणना की बात करेगा।
ये है समाजवादी।
आपको बिल्कुल नहीं मालूम, आपको आप आप महामूर्ख हैं।
आपने कहा समझा? आप कब से हो गए?
आज जब राम मंदिर बन रहा है तो दसवें से पांचवें स्थान पर अर्थव्यवस्था पहुंची है। आज सबसे ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, आज सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट है।
आप देख रहे हैं Ye Desh He Hamara, अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं इस समय वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. सड़क से संसद और दिल्ली से रांची तक सियासी अखाड़ा बन चुका है। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में congress और आम आदमी पार्टी का जॉइंट गठबंधन होने के बावजूद उनकी हार हो गई, तो ये जंग दिल्ली तक पहुंच गई और शुक्रवार को आम आदमी पार्टी के दोनों मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और भगवंत मान ने विरोध दर्ज कराया दिल्ली की सड़कों पर उतरकर। तो उधर bjp केजरीवाल को भ्रष्टाचारी बता रही है, ed की कार्रवाई झारखंड के मुख्यमंत्री पे हो रही है। झारखंड में निजाम बदलने के बावजूद सियासी संग्राम नहीं थम रहा है। हेमंत सोरेन ed की हिरासत में है, चंपई सोरेन मुख्यमंत्री बन चुके हैं, लेकिन सत्ताधारी विधायकों का पाला बदलने का डर उतना ही बना हुआ है। उन्हें रांची से 1300 किलोमीटर दूर चार्टर्ड स्पेशल प्लेन से हैदराबाद शिफ्ट करना पड़ गया है। इन सब के बीच मोदी को मात देने के लिए इंडिया गठबंधन में भी जबरदस्त खींचतान चल रही है। अब हम कह सकते हैं कि इंडिया गठबंधन का ऑफिशियल शटडाउन का अनाउंसमेंट होना मात्र बाकी रह गया है, क्योंकि जिस तरह की बयानबाजी हो रही है। और दूसरी तरफ bjp ने चुनावी शंखनाद कर दिया है, लेकिन विपक्ष भी bjp को घेरने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहा, लेकिन कोशिश तो पूरी कर रहा है, लेकिन घेर नहीं पा रहा है। आज इसी मुद्दे पर जनता जनार्दन के बीच होगी वीकेंड की सबसे प्रतिष्ठित चर्चा, Ye Desh He Hamara. स्वागत है आपका Ye Desh He Hamara के आज के एडिशन में व्यूअर्स।
आप सभी को 2024 के वर्ष का राम राम।
चंडीगढ़ मेयर की लड़ाई दिल्ली तक आई।
मेयर का चुनाव था, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी चंडीगढ़ के चुनाव में वोटों की चोरी करते हुए पकड़ी गई, रंगे हाथों पकड़ी गई।
अगर भ्रष्टाचारी ही लोगों को धमकाने लगे, ऐसे arvind kejriwal को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, चाहे जैसे भी।
झारखंड में बदला निजाम, क्या थम जाएगा संग्राम?
मोदी जी की सरकार है, ये बड़ी ट्रांसपेरेंट तरीके से काम करती है और जो भी चोर होगा, पैसा हमने रख दिया क्या हेमंत सोरेन के यहाँ? छत्तीस लाख रुपया हमने रख दिया क्या? बेरासी संपत्ति जो है बेनामी हमने रख दी क्या?
आज झारखंड को स्थिर करने के जो उन लोग का प्रयास रहा, वो आज हमारा गठबंधन का शक्ति सफल नहीं होने दिया।
इंडिया गठबंधन में जारी है घमासान।
जहां तक रहा गठबंधन का सवाल, तो उसका तो अंतिम संस्कार नीतीश कुमार ने पहले ही कर दिया।
এটা হতে পারে না। শুনুন, এখনো হিম্মত করে বলি, লড়তে যদি পারে bjp কে কেউ, বাংলা পারে, তৃণমূল congress পারে, আর আমরাই পারি সমস্ত রিজিওনাল পার্টিকে ঐক্যবদ্ধ করে এক জায়গায় দাঁড়াতে। congress তুমি তো একা পারবে না, তুমি চল্লিশটা সিট পাবে কিনা আমরা জানি না।
नीतीश जी अलग गए हैं, aap भी अलग जा रहा है, ममता बनर्जी अलग जा चुकी है। एसपी ने congress को ग्यारह सीट ऑफर की है, लेकिन congress उससे संतुष्ट नहीं ऐसा दिखाई दे रही है और इसलिए एसपी ने अपने सोलह सीटों पर कैंडिडेट उतार, मतलब नाम डिक्लेयर किया है।
एक तरफा घोषणा नहीं हो सकता है, हमने कोई घोषणा नहीं की है। अगर हमें अलग-अलग लड़ना है तो औपचारिक तौर से हमें कहना चाहिए कि हम अलग लड़ेंगे।
तो दो हज़ार चौबीस के लिए सेनाएं सज चुकी हैं और सियासत का तापमान भी हाई है, क्योंकि चौतरफा लड़ाई है। लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर दो हज़ार चौबीस को लेकर किसका दांव भारी है। आज इसी सवाल पर जनता के बीच होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
तो आज इसी मुद्दे पर होगी सबसे बड़ी चर्चा। बहस के तीन बड़े मुद्दे क्या हैं, आइए आपका उनसे परिचय करा देते हैं। पहला मुद्दा भ्रष्टाचार पर चोट, लेकिन किसकी नीयत में है खोट। दूसरा बड़ा विषय, 2024 के युद्ध से पहले इंडिया गठबंधन में गृह युद्ध चल रहा है, सिर्फ फटौवल चल रहा है। ममता congress को कोस रही है, congress ममता को कोस रही है, नीतीश साथ छोड़ चुके हैं। इसके अलावा सपा से भी बात नहीं बन रही है, अजय राय मूड में नहीं है गठबंधन करने के, और bjp को राम का सहारा है, और क्या विपक्ष बेसहारा है। आज इन तीन बड़े मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। मेरे साथ चर्चा के लिए कौन का है आज, आइए जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए सभी मेहमानों का। शहजाद पूनावाला bjp के नेता प्रवक्ता, सत्यप्रकाश मिश्रा नेता जेडीयू के, राजकुमार भाटी प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, शदाब चौहान नेता पीस पार्टी के, विवेक श्रीवास्तव है लेफ्ट के नेता। तो जोरदार तालियों से आप सबका अभिनंदन है इस कार्यक्रम के अंदर। और आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत आपसे करते हैं भाटी जी। भाटी जी, अक्सर ये होता है कि विपक्ष का मौका बाद में आता है, लेकिन हम विपक्ष को पार्लियामेंट में जैसा होता है पहले मौका दे रहे हैं, और उम्मीद है कि आप इस एक मिनट को अच्छे तरीके से यूटिलाइज करेंगे। सियासत है प्रचंड, इसमें तो कोई दोराय नहीं है हर तरफ से, लेकिन ED की मार भी है और मोदी की धार भी है, तो इसके बीच में इंडिया गठबंधन की लड़खड़ाती ताल भी है। क्या कहना चाहते हैं?
जो आपने शो का टाइटल दिया है सियासत है प्रचंड, इसमें एक शब्द और जोड़ना चाहिए था, सियासत में बेशर्मी है प्रचंड। चंडीगढ़ का आपने जिक्र किया और कहा कि चंडीगढ़ में सुपड़ा साफ हो गया विपक्ष का। congress और आम आदमी पार्टी के पास 20 वोट थे, bjp के पास 16 वोट थे। क्या congress आम आदमी पार्टी के किसी सदस्य ने पार्टी छोड़ी है, दल बदल किया है? कैसे bjp का मेयर बन गया वहाँ पे? और 8 वोट कैंसिल किए गए और कैंसिल करते हुए रिटर्निंग ऑफिसर का वीडियो चल रहा है, पूरे पब्लिक डोमेन में है, वो उनमें निशान बना रहे हैं पेन से। इसे बेशर्मी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? झारखंड में 24 घंटे तक झारखंड शासन विहीन रहा, कोई सरकार नहीं थी 24 घंटे के लिए। देश के इतिहास में पहला मामला है।
तो शुक्रवार को शपथ तो करा दी सुबह सुबह।
हमारा संविधान हमारा संविधान इतना शानदार संविधान है कि यहाँ सबका पावर का बंटवारा, सबकी शक्तियों का, और एक के ऊपर दूसरा कंट्रोल करता है।
जी।
और ये व्यवस्था है कि ए, एक मिनट भी बिना सरकार के देश या प्रदेश नहीं रह सकता।
जी।
अगर मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दिया था तो कार्यवाहक मुख्यमंत्री की नियुक्ति होनी चाहिए थी या गवर्नर रूल लगाना चाहिए था। लेकिन bjp इस तिकड़म में कि कुछ विधायक तोड़ लें, दो चार विधायक तोड़ लें, डरा धमका लें, पैसे से खरीद लें और हमारी सरकार बन जाए। 24 घंटे तक संविधान विहीन रहा झारखंड।
आपने लगभग दो मिनट बोला और आपने बोला कि 24 घंटे तक मुख्यमंत्री नहीं बनने दिया।
तो इसे बेशर्मी कहेंगे या नहीं कहेंगे?
इस देश में 41 घंटे एक मुख्यमंत्री गायब था, बाइक से छुप के भाग गया। वो कौन सा मुख्यमंत्री था बताइए? हेमंत सोरेन छुप के भाग गया, वो 40 घंटे किसी को नहीं दिखाई दे रहे। और मैं आता हूं शहजाद पूनावाला आपके पास, लेकिन जब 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 मैं जब मैं जब मैं
हेमंत सोरेन ने मुझे इंटरफेयर करना पड़ेगा। हेमंत सोरेन ने बहुत बहुत बहादुरी के साथ और बहुत शालीनता के साथ पहले अपने पद से रिजाइन किया, जब उन्हें लगा कि ED गिरफ्तार करेगी, पद से रिजाइन करके वो ED के समक्ष पेश हुए।
छुपना बहादुरी थी, जी।
आप ये नहीं कह सकते, भगोड़ा नहीं कह सकते, बहुत नहीं नहीं बिल्कुल गायब नहीं थे,
नहीं, भा, नहीं भागे वो 40 घंटे गायब थे। वो 40 ये तो बात है, वो 40 घंटे गायब थे, नदारत थे, एक मुख्यमंत्री का एक प्रोटोकॉल होता है।
वो bjp दुष्प्रचार कर रही थी।
ओके ओके, मेरे साथ शहजाद पूनावाला है। देखिए, congress के नेता है डीके सुरेश, वो कहते हैं दक्षिण भारत के राज्यों को अलग देश के लिए उठानी होगी अब आवाज। यहां तक बात पहुंच गई है, ये बयान है। क्या आपको लगता है कि स्थिति ऐसी हो गई है कि सियासत इतनी प्रचंड है, चाहे कुछ हो जाए, चाहे मुख्यमंत्री भगौड़ा हो जाए, 40 घंटे गायब हो जाए, चाहे आपस में सिर्फ अटव्वल हो, लेकिन माथे अगर मरना है तो वो नरेंद्र मोदी के मरना है सब कुछ।
देखिए, सबसे पहले सियावर रामचंद्र की, और देखिए ना 22 तारीख से राम काज शुरू हुआ, 23 तारीख 24 तारीख को आपने देखा होगा कि किस प्रकार से हमने गरीब काज करते हुए कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न से नवाजने का काम किया, जो बहुत लंबे समय तक नहीं हुआ था। उसके बाद आपने देखा होगा कि 26 तारीख को एक प्रकार से राष्ट्र काज रिपब्लिक डे पर फिर बजट के माध्यम से गरीबों का काज हुआ है। और आज जाते जाते हम देख रहे हैं कि एक तरफ तो राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, एक तरफ तो हम देख रहे हैं जय श्री राम के नारे लग रहे हैं, राम राम साथ देश के लोग एक दूसरे को कह रहे हैं, और दूसरी बात आप देख सकते हैं कि राम नाम सत्य है चल रहा है। मतलब कि जो अवैध ढांचा है इनके इंडी गठबंधन का, दिन प्रतिदिन उसका विध्वंस कैसे हो रहा है। बंगाल में कभी जो है वहां से ढांचे को लात मार देता है, कभी फिर हम देखते हैं कि पंजाब में और महाराष्ट्र में मीनारे कोई खोद कर निकाल जाता है, और बिहार में भी आपने देखा है कि वहां पर तो जमीन तले पैरों तले जमीन ही खिसक गई। तो मुझे लगता है कि एक तरफ तो ये है जो मिशन और विजन है, और दूसरी तरफ वो है जिनकी बुनियाद में केवल करप्शन और कमीशन है। इसीलिए अपने कमीशन को छिपाने के लिए एबीसीडी का इस्तेमाल किया जाता है। ए फॉर शाहजहां शेख जो है टीएमसी के, वो अटैक करते केंद्रीय एजेंसी पे।
जी
बी फॉर कुछ लोग हैं जो समन्स पे जो है वो भटक जाते हैं, मिलते नहीं है, पांच पांच दिन तक गायब हो जाते हैं, दो दो दिन तक गायब हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे जो कवर अप करते हैं, और D for divide and rule करते हैं। इसीलिए डी के सुरेश से लेकर, और ये पहली बार थोड़ी ऐसा बयान आया है, भारत को बांटने का कुकर्म किसने किया है? ये राहुल गांधी की पार्टी नहीं किया है। राहुल गांधी के नेता एक है सज्जन सिंह वर्मा, उन्होंने कहा कि पार्टीशन होना बहुत अच्छा था, मैं जिन्ना का स्वागत करता हूं, उन्होंने ये किया। और इसके अलावा बाकी सब तो छोड़ दीजिए, मेरे भाटी जी मेरे साथ खड़े हैं, बिहारियों को अपशब्द बोलने का काम रेवंत रेड्डी ने किया, आज तक एक स्टैंड नहीं लिया। नॉर्थ इंडियंस टॉयलेट साफ करते हैं, ये कहा गया डीएमके के नेता के द्वारा, मारन के द्वारा, पर एक स्टैंड इन्होंने आज तक नहीं लिया। और और तो और सनातन को गाली देकर सनातन की समाप्ति की बात, मतलब विभाजनकारी सोच तो इसमें पूरी भरी हुई है।
जी जी जी, मेरे साथ जेडीयू के नेता भी हैं और मेरे साथ लेफ्ट के नेता भी हैं। मैं पहले लेफ्ट के नेता के पास आता हूं और फिर सत्यप्रकाश जी आपके पास आता हूं। अब इंडिया गठबंधन ऑफिशियली सिर्फ काम कर रहा है या जमीन पे भी काम कर रहा है? क्योंकि ऐसा लग रहा है कि जब डीके सुरेश कह रहे हैं कि दक्षिण भारत के राज्यों को अलग देश की आवाज उठानी चाहिए। जब इस तरह की बातें हो रही हैं और नीतीश कुमार छोड़ के जा चुके हैं, ममता बनर्जी ने छोड़ दिया है, पंजाब में अलायंस होगा नहीं, सपा और congress में भी अनबन चल रही है, बचा कहां है?
नहीं, I N D I ये है, ये है कि बहुत से लोग, बहुत से लोग पोस्ट पोल भी जुड़ेंगे, ऐसा नहीं है।
कहां पर?
ममता बनर्जी ने कहा है कि अभी नहीं, लेकिन पोल के बाद भाई अब वो ठीक है, चलिए वो, वो, वो है एक बात।
तो आप प्री पोल से पोस्ट पोल तक तो आ गए,
अब ये है कि भाई जेडीयू वाले जो है ये बिल्कुल ही पलट गए। पहले कह रहे थे भारतीय जनता पार्टी इज़, मैं तो नीतीश जी का बड़ा इज्जत करता हूँ, बड़े सीनियर पॉलिटिशियन है, तो कोई भी अपशब्द या हल्की बात मैं नहीं करूंगा उनके खिलाफ, हमारे साथ रहे हैं, हो सकता है, हो सकता है आगे भी वापस आ जाएं, तो कुछ नहीं कह सकते, तो इसीलिए उनके खिलाफ तो कुछ नहीं कहूंगा।
ये अच्छी बात है
लेकिन मैं चाहूंगा कि जेडीयू नहीं नहीं हमें हमारे साथ तो आएंगे, आप देखिएगा।
जी, आपको उम्मीद पूरी है, तालियां भाई इस बात के लिए, उम्मीद के लिए।
हाँ अच्छा, और मैं चाहूँगा मेरे मित्र जेडीयू से आए हैं, हम एक साथ बोलते थे, एक साथ घेरते थे शहजाद पूनावाला को, आज पाला बदल के वहां खड़े हो गए, देखिए आप। तो आज bjp दूध की धुली हो गई, bjp कम्युनल नहीं रही। मैं किसी के चरित्र पे कोई उंगली नहीं उठा रहा नीतीश कुमार जी के, मैं आइडियोलॉजिकल बात कर रहा हूं। आप राइट विंग के साथ हैं, लेफ्ट के साथ हैं, या आप सेकुलर, आप क्या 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 आइडियोलॉजी है आपकी पार्टी?
अरे लेफ्ट के साथ तो देश ही नहीं लेफ्ट है,
हम देश के साथ हैं,
हाँ नहीं नहीं, मैं इन ये बताएं ना जरा।
मतलब लेफ्ट के साथ तो देश ही नहीं है। ओके ओके, अच्छा जवाब ओके,
हम देश के साथ हैं।
बहुत बढ़िया
भारत इंडिया दोनों देश हैं। जहां तक गठबंधन का सवाल है, शहजाद जी ने कहा कि मारन ने बिहारियों को गाली दे दी, तेलंगाना के मुख्यमंत्री ने दे दी, राहुल गांधी पता नहीं कौन सा नफरत कहां कहां मिटा रहे थे, लेकिन इन दोनों के दिल से नफरत बिहार के प्रति राहुल गांधी नहीं मिटा पाए।
जी।
न्याय यात्रा पर निकले, लेकिन इन दोनों से यह नहीं कह पाए कि बिहार से एक बार माफी मांग लो। और नेतृत्व को हड़पने की congress की जो कॉकस थी, गुटबंदी थी, उसको हड़पने की जो इंडिया गठबंधन की कोशिश थी, उसमें लगातार विफल होते रहे। थककर हमें एक चीज लगा कि राष्ट्र के प्रति अभी तत्काल जो हमारी जिम्मेदारी है बिहार में सुशासन को लेकर नीतीश कुमार की, उससे वो हमेशा कमिटेड रहे, सुशासन से लेकर कभी नहीं पलटे। वो मुख्यमंत्री के कुर्सी पे रहे, कभी भारतीय जनता पार्टी के साथ हम चौरानवे से हैं, राजद हमारे साथ आई, लेकिन अगर आप प्रशासन सुशासन चलाने में दिक्कत पैदा करेंगे, congress के साथ सीक्रेट कोई गठबंधन करते रहेंगे, सरकार को डिस्टर्ब करेंगे, तो नीतीश जी के पास एकमात्र रास्ता बचता है कि हम उस गठबंधन में जहां से हम शुरुआती दौर से रहे हैं उसके साथ फिर से स्वीकार करना।
नीतीश जी तो, नीतीश जी तो पहले, पहले व्यक्ति थे सर, सर मैं करेक्ट कर रहा हूं आपको, नीतीश जी वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने congress को अप्रोच किया।
रुक जाइए विवेक जी, विवेक जी, मैंने नहीं बोला आपके बीच में, मैंने आपके बीच में नहीं बोला, मैंने आपके बीच में नहीं बोला, मैंने आपके बीच में
नीतीश जी वो पहले
तो सोचिए
बोला नहीं, ये तरीका
व्यक्ति थे,
नींव ही हिल गई है।
ठीक नहीं है, ये तरीका ठीक
हाँ, जिन्होंने I N D I को बनाने की कोशिश
एक सेकंड, बड़ी
नहीं है,
करी।
इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं,
नहीं ये तरीका,
हाँ
बड़ी आपने ये इन्होंने बोला नीतीश जी पहले व्यक्ति थे, आपने बोला नीतीश जी पहले व्यक्ति थे, यही बोला हाँ या ना?
जी, उन्होंने पहल की, पहल करी,
हाँ
नीतीश
पहल करी,
बिल्कुल,
जी पहले व्यक्ति थे जिन्होंने इंडिया गठबंधन की पहल रखी।
वो आए, वो दौड़े भागे, पार्टियों में मिले।
सोचिए जिस बिल्डिंग की नींव ही हिल गई है वो बिल्डिंग कहां खड़ी है।
अब महत्वाकांक्षा बढ़ जाए किसी व्यक्ति की,
ये आपकी सोच है, ये ये
अच्छा अच्छा एक बात बता जी जी
आइडियोलॉजिकली आप क्लियर नहीं है।
आपकी सोच हो सकती है।
जी, जवाब जवाब जवाब। तो क्या इंडिया गठबंधन की नींव हिल गई है?
मैं एक बात, नीतीश कुमार जी ने जो भी प्रयास इस देश में किए, पहला उनका जो वादा है बिहार की जनता से वो सुशासन का है।
जी
बिल्कुल उन्होंने पहल करके इंडिया गठबंधन को बनाया था, लेकिन उस गठबंधन के सारे जो बाकी बाकी जो सारे सिपाही थे, अगर गठबंधन की नींव धीरे धीरे नीचे से हिलाते रहेंगे और राष्ट्र विरोधी बातें करते रहेंगे और बिहार को बैठ के
शांत शांत शांत।
इनसे पूछे ज्ञान ज्ञानवापी पे क्या स्टैंड है?
गाली देते रहेंगे तो क्या आपके आपके गठबंधन में बैठ के हम ताली बजाएं?
आज ज्ञानवापी पे इनका स्टैंड क्या है पूछिए जरा।
नहीं, बिहार को गाली दी गई,
ज्ञानवापी मस्जिद पे इनका क्या स्टैंड
पॉलिटिकल
बिहार को गाली
है?
मुद्दा मैं
दी गई, बिहार को
आस्था के मुद्दे पर पॉलिटिकल
हाँ
गाली दी
कमेंट क्यों होगा?
नहीं नहीं, बिहार को छोड़ दीजिए, ज्ञानवापी पे आइए।
गई, उस पर हम क्या ताली बजाएं?
एक से
नहीं, उस पर हम ताली बजाएं क्या
आपको मैं आइडियोलॉजी
वो कह रहा है वो कह रहा है आपका
पेशा?
पे घेरूंगा।
ज्ञानवापी पे क्या स्टैंड है?
नहीं, आस्था के मुद्दे पर राजनीतिक व्यक्ति से क्यों पूछेंगे भाई?
वो उन्होंने एक सेकंड उन्होंने बोला
धर्म
देखिए, इस
ज्ञानवापी पे आपका क्या स्टैंड है? वो बार
धर्मगुरु से पूछो।
देश में इस देश में किसी भी विवादास, विवादास्पद मुद्दे पर जो अदालत का फैसला होता है वही
उन्होंने चार बार ये सवाल पूछा।
बहुत अच्छा।
हम मानते हैं, और अदालत के अलावा आपका कोई फैसला है क्या?
अरे वहां तो पूजा शुरू
बहुत जी
आप आप कर लेंगे क्या?
हो गई, वहां तो
अदालत जो भी फैसला करेगी, चाहे वो राम मंदिर के मामले
सुन लिया जवाब?
नहीं नहीं, वहां तो चोरी छुपे से पूजा शुरू हो गई।
में किया हो, चाहे वो किसी भी मामले में, अदालत से बढ़कर कोई नहीं है। जो अदालत का फैसला है सबको स्वीकार होगा।
अब अब स्टैंड ही बदल देंगे,
क्या एक क्या कह रहे हैं आप?
क्या स्टैंड बदलेगा?
एक सेकंड
स्टैंड बदल देते हैं। पहले कहते थे
अरे जो
अच्छा इसमें
we stand for secularism,
पहले कभी कुछ नहीं कहा,
इसमें मुझे टिप्पणी
ए ए ए ए
हम इनकी
एक सेकंड,
नीतीश
एक सेकंड
पे कभी कुछ
सबसे
Kumar ने
नहीं
एक सेकंड
आज नहीं,
कहते।
पहले एक सेकंड, एक विवेक जी, मैंने आपके बीच में एक भी नहीं, इन्होंने अभी कहा कि पलट गए, स्टैंड बदल दिए।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड।
आम आदमी पार्टी के नेता ने कहा बच्चों की सौगंध खाता हूं, congress से हाथ नहीं मिलाऊंगा। शिव उद्धव सेना को ये लोग कहते थे कि बाबरी के ढांचे को ढाने वाले ये उद्धव सेना के लोग थे। केरला में congress पार्टी जो है लेफ्ट पार्टी को कम्युनल भी कहती है, करप्ट भी कहती है, और उनकी विजयन जी की बेटी पर आरोप लगाया और टीएमसी के खिलाफ तो अधीर रंजन चौधरी पानी पी पी कर कोसते हैं। तो बताइए बदला कौन और बदला कौन? ये देखिए, सुनिए।
कर दो एसीबी, अगर तुमसे जांच नहीं होती तो जांच करानी है। सोनिया गांधी को गिरफ्तार करो, दो दिन उसका इंटरोगेशन करो।
नीतीश बाबू नहीं बदले, वो तो जहां से वो शुरुआत की वहीं पर आए। बदले ये लोग हैं, बदले ये लोग हैं।
आज नीतीश जी की आप तारीफ में मुझे लगता है एक शेरो शायरी भी कर देंगे शहजाद भाई।
देखिए, मैं मुझे लगता है कि किसी भी नेता की तारीफ करना मेरा काम नहीं है, जनता जो समझती है वो बोलती है।
जी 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 लेकिन लेकिन देखिए, एक तो ज्ञानवापी ज्ञानवापी की बात हो रही है, तो ज्ञानवापी के अंदर उन्नीस सौ तिरानवे से पहले तो पूजा हो ही रही थी। अब मुलायम सिंह यादव ने रिटर्न ऑर्डर पे भी नहीं, मौखिक ऑर्डर पे अगर पूजा पे रोक लगा दी और कोर्ट ने उस पूजा को खुलवा दिया तो आपको तकलीफ क्या है? आप तो नास्तिक हैं, पूजा हो ना हो आपको फर्क ही नहीं पड़ता कोई।
मुझे इस बात से तकलीफ है कि भाजपा का प्रवक्ता आता है और देश की बात करने के बजाय धार्मिक नारे लगा रहे हैं, सियावर रामचंद्र भगवान की जय।
हाँ,
ये हैं
अरे भाई ये देश तो सबका है।
तो प्रधानमंत्री जी भी राम राम करा,
सियावर रामचंद्र जी किसके है फिर?
हाँ, अल्लाह अकबर भी बोल दो एक बार,
एक सेकंड, तो प्रधानमंत्री एक सेकंड, तो
अच्छा, मैं बताता हूं, मैं
आपका सेकुलरिज्म पता
प्रधानमंत्री एक सेकंड, शांत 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 शांत,
सुनिए, मैं बताता हूं,
चल जाएगा।
तो प्रधानमंत्री जी ने भी तो राम राम
मैं सुनिए बताता हूं,
तो प्रधानमंत्री ने, प्रधानमंत्री पार्लियामेंट में बोलेंगे, सड़क पे बोलेंगे, रैली में बोलेंगे, जय हिंद भूल गए।
करा।
मैं, मैं इसका जवाब देता हूं।
बस एक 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 स्टैचू लगा दी सुभाष चंद्र बोस की और जय हिंद भूल गए। अब वोट चाहिए और प्रदर्शन करने से, वीडियो कैमरा के सामने फोटो खिंचवाने से कोई राम का भक्त नहीं बन जाता।
एक सेकेंड,
तुम भी नहीं हो, बुलाए नहीं गए।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड।
अयोध्या के 22 जनवरी के फंक्शन में ये भी नहीं बुलाए गए।
अमीश जी, अमीश जी, मेरे, मैं अमीश जी,
आज जिस पार्टी में है, आज जिस
जी जी जी, अब अब शहजाद पर्सनल
इसका जवाब
पार्टी में है
अटैक है, एक सेकंड
आपने बोला।
तो राम के नाम के नारे लगा रहे हैं,
एक सेकंड।
विवेक जी कुछ, विवेक जी, विवेक जी, विवेक
वोट दो, वोट दो, वोट दो, वोट दो।
अच्छा विवेक जी, अब अब
जी, विवेक जी, मैं
जी
अब इत्मीनान से, इत्मीनान,
पंद्रह बीस सेकंड आप अगर अनुमति दे तो मैं बोल दूं, अगर
बोलिए बोलिए।
शादाब चौहान को भी आना है, बोलिए आप।
आपको कुछ और ठीक है। हाँ, इन्होंने कहा कि मैं राम राम के या सियावर रामचंद्र जी के नारे क्यों लगाए, अल्लाह अकबर क्यों नहीं लगाया। वैसे तो मैं भारतीय मुसलमान हूं और इसलिए इमोशनल बात कर रहा हूं, थोड़ा डिस्टर्ब मत कीजिए।
राम कोई राजनीति का नहीं, राम हमारी आस्था, हमारे चरित्र और हमारे सम्मान का मुद्दा है। इसीलिए आप हरियाणा राजस्थान में देखें क्या बोलते हैं, राम राम सा, हिंदू हो मुस्लिम हो। आप बिहार यूपी निकल जाओ तो बोलते हैं राम राम जी। अगर आप दुखी हो, व्यथित हो तो बोलते हैं हे राम। माँ बेटे को बोलती है हाय राम। और जाते वक्त भी अंतिम सांस होती है तो बोलते हैं राम नाम सत्य है, राम हमारी कण कण में है। और मैं इनसे पूछना चाहता हूं, इनके इनके तो अध्यक्ष के नाम पे, इनके एक सेकंड प्लीज प्लीज प्लीज, इनके अध्यक्ष के नाम पे सीताराम येचुरी है।
राम राम का प्रयोग, ठीक ठीक।
और अभी शादाब जी बोलेंगे, शादाब जी का अनोखा इतिहास है, मेरा भाई है शादाब जी। जैसे किसी स्ट्रक्चर पर आप गुंबद रख दो तो मस्जिद नहीं बन जाती। शादाब जी का पूरा नाम है शादाब चौहान। ये तो खुद अपने आप को राम जी का मानते हैं, इसलिए नाम में चौहान है। बताइए बताइए, एक बार बोलो सियावर रामचंद्र की।
शादाब चौहान कौन एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, फिर फिर मैं जी जी शादाब चौहान, देखिए आप मुस्कुरा रहे हैं, कुछ तो गम है जो छुपा रहे हैं शादाब भाई।
खुशी है जब तो मुस्कुरा रहे हैं, गम में कौन मुस्कुराता है? हम खुशी में मुस्कुरा रहे हैं।
जी जी जी, नहीं ये तो एक कहावत है, एक एक गाना है कि इतना जो तुम मुस्कुरा रहे हो, एक गाना है ना पुराना, कौन सा गम है जो छुपा रहे हो, ठीक ही गा रहा हूं ना भाई?
हाँ
तो इसीलिए आप इतना मुस्कुरा रहे थे तो मुझे लगा कोई तो गम होगा जो इसको छुपा रहे हैं।
हाँ, एक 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 गम है कि आज भी आजादी के 75 साल का हम लोग जश्न मना रहे हैं और आज भी अफसोस की बात है कि जो अब हमारे देश के जो लोग स्वतंत्रता सेनानी थे, उसके बाद जो भी पहली सरकार बनी उसमें तमाम लोग थे, तमाम आइडियोलॉजी के, एक विचारधारा हुआ करती थी। आज विचारधारा की कोई वैल्यू नहीं बची। एक मिनट में व्यक्ति सेकुलर बन जाता है, एक मिनट में कम्युनल बन जाता है। कल तक शहजाद भाई कहते थे bjp के खिलाफ दबा के बोलते, congress में थे ये आप, दबा के बोलते थे, तो कहते थे bjp खराब है, इधर पलटी मारी तो वो खराब है। जैसे आईपीएल में होता है ना, एक खिलाड़ी हार्दिक पांड्या पहले गुजरात का कैप्टन था, उधर से खेलता था, फिर उसको दूसरे ने खरीदा, मुंबई से खेलता है। तो ये प्लेयर्स का एक्सचेंज जो है ना, पॉलिटिकल एक्सचेंज जो है, वो देश की विचार किस तरफ लेके जा रहे हैं, राजनीति विचारधारा के आधार मैं हम हम न्याय की तरफ हैं, हम न्याय की तरफ मैं बता रहा हूं।
आप किसकी तरफ हैं? आप तो इंडिया की तरफ भी नहीं है, bjp की तरफ भी नहीं है, सपा वाले आपको पूछ नहीं रहे हैं,
ये जो गठबंधन है, अब सुन लीजिए, हम नहीं, congress न्याय का जो है प्रतीक अगर हो जाएगी तो अवश्य होंगे, लेकिन सवाल यह है कि जो गठबंधन बना, बिल्कुल बात कही जेडीयू के प्रवक्ता साहब ने कि नीतीश कुमार जी का संघर्ष उस गठबंधन को बनाने के लिए सराहनीय है, मैं रिस्पेक्ट करता हूं।
तो मतलब आप congress की तरफ है, न्याय यात्रा congress की तरफ है आप।
उसके बाद क्या हुआ, स्ट्रक्चर अपलिफ्टिंग, अपलिफ्टिंग करने के बाद नीचे से एक नया स्ट्रक्चर लगाया जाता है। इस प्रकार से नीतीश जी के संघर्ष को हटा करके congress ने अपना अहंकार और स्वार्थ का स्ट्रक्चर, नींव जो है वो चेंज कर दी। उसका नतीजा यह है कि आज गठबंधन की स्थिति यह है।
कहते हैं लेफ्ट और congress की लॉबी हो गई है, ममता और Arvind Kejriwal जी की लॉबी हो गई है, और इसीलिए नीतीश कुमार हाशिए पे चले गए और अखिलेश जी भी परेशान हैं।
मैं ये इसीलिए बोल रहा हूं कि अहंकार और स्वार्थ के आधार आधार पर आप नरेंद्र मोदी और bjp का मुकाबला नहीं कर सकते, वो छोड़ना पड़ेगा।
देखिए मैं इसको काउंटर करता हूँ।
और इन इतना अहंकार है कि नीतीश जी दो बार चेंज कर चुके हैं, उनसे गठबंधन कर लेंगे, इनसे गठबंधन कर लेंगे, समाजवादी से कर लेंगे, बसपा से बात कर रहे हैं, बसपा bjp के साथ भी अलायंस में रही है, ये लोग भी रहे हैं। लेकिन क्या है कि पीस पार्टी से हम लोग से बात इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि मुसलमान है, मुसलमान का टैग लगता है, ये सॉफ्ट हिंदुत्व की
नहीं नहीं ऐसा ऐसा नहीं,
आपको तो सपा नहीं
आइडियोलॉजी, ये
ऐसा नहीं,
लेना चाहती, समाजवाद समाजवादी पार्टी
सॉफ्ट हिंदुत्व की आइडियोलॉजी है,
सॉफ्ट
आपको नहीं लेना चाहती।
यही बोल रहा हूं। और जब जरूरत पड़ती है, गोरखपुर एक बार हारे हैं bjp, 40 साल में एक बार हारी है गोरखपुर सीट, वो जब हारी है जब समाजवादी पार्टी ने पीस
ठीक है, एक सेकंड,
मैं
पार्टी
राजकुमार भाटी का जवाब
मैं
से गठबंधन किया है।
होगा, राजकुमार भाटी का जवाब होगा, एक सेकंड मैं आऊंगा विवेक जी आपके पास।
हाँ
राजकुमार भाटी जवाब, एक सेकंड।
नहीं, इनकी सादा सादा भाई की पार्टी से और भारतीय जनता पार्टी से हमारा मौलिक विरोध है, क्योंकि दोनों पार्टी सांप्रदायिक हैं। एक केवल हिंदुओं की बात करती है, एक केवल मुसलमानों की बात करती है। हम मुस्लिम सांप्रदायिकता के भी खिलाफ हैं, हम हिंदू सांप्रदायिकता के भी खिलाफ हैं। हम संविधान का राज चाहते हैं। संविधान कहता है कि जाति धर्म,
आप कह रहे कट्टरपंथी हैं ये लोग,
आप मुझे दस सेकंड दीजिए।
दोनों पार्टियां सांप्रदायिक पार्टियां हमारी नज़र में, वो सांप्रदायिकता छोड़ दे, कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम भाई भाई, हिंदू मुस्लिम भाई भाई का जो नारा लगाएगा हम उसके साथ हैं। और जो हिंदू मुसलमान को लड़ाने की बात करेगा, ये कहेंगे
हाँ मुझे मुझे
शायद आपका जवाब, शायद आपका जवाब जरूरी हो जाता है।
हमें दस मिनट दे दो।
मुझे दस सेकंड, हाँ तीस सेकंड दीजिए।
तीस सेकंड, तीस सेकंड, हाँ तीस सेकंड, तीस सेकंड।
पहली पहली चीज ये कि 2019 के उपचुनाव में, 19 से पहले जो उपचुनाव हुआ था, जब अखिलेश यादव जी ने कहा था कि डॉक्टर अयूब साहब ने पीस पार्टी ने हमें दिशा दी कि कैसे एकजुट होकर लड़ा जाए और भाजपा को हराया जाए, और भाटी जी ने कहा कि अगर हिंदू मुस्लिम भाई भाई कहेंगे तो हम साथ लगा लेंगे। मैं तो आपके मंच पर गले लगकर हिंदू मुस्लिम भाई भाई कहने तैयार हूं। आप अखिलेश जी से जाके कहिए कि साथ में मिलकर के bjp को हराते हैं।
वो आपको छूने को तैयार नहीं है ना, क्या करें?
नहीं नहीं, आ, आ, इनकी बात तो मानेंगे ना। अगर अखिलेश जी इनकी बात मानते हैं, भाटी जी बहुत ही सेकुलर व्यक्ति हैं, इनका व्यक्तित्व बहुत सेक्युलर है
आपको लगता है इनकी बात मानते हैं पूरी की पूरी?
अमीश नहीं, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब जो
भाटी जी का, इनकी अगर बात मानते हैं तो मैं पूरी तरह से तैयार हूं।
अमीश
अध्यक्ष हैं, मैं ना, नाम लिया, डॉक्टर अयूब साहब निश्चित तौर पर बढ़िया आदमी, मैं भी ताकीद करता हूँ, वो वो बढ़िया आदमी है, संविधान के समर्थक हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है।
डॉक्टर अयूब साहब ले लीजिए,
और अगर आपने आपकी डिबेट में रास्ता खोल रहे हैं, निश्चित तौर पर हम बात करेंगे, बात करवाएंगे
अमीश
ठीक ठीक है, चलिए,
दोनों
अमीश अमीश, ए,
ये
दोनों नेताओं से।
एक
ये आप बोलिए,
निश्चित
महत्वपूर्ण, अमीश अमीश अमीश
वो देखिए वो भावुक हो जाएंगे, गले लगा लेंगे आप दोनों को।
एक तालियां होनी चाहिए भाई इस बात पे, गठबंधन हो गया देखिए यहीं पर।
विवेक जी ये हो सकता है विवेक जी इतने भावुक हो जाएंगे अभी
अमीश जी
अब I N D I
गले ना लगा ले।
अमीश जी अमीश जी,
एक देखिए बढ़
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड,
बीस सेकंड बीस सेकंड, बहुत महत्वपूर्ण बहुत
रहा है, ग्रो कर रहा है।
हाँ बीस सेकंड, आप बीस सेकंड बोलिए, बोलिए।
महत्वपूर्ण। इन्होंने अभी अभी विचारधारा पर कुछ कहा कि पलट जाते हैं लोग जो है अपने स्वार्थ के लिए, उन्होंने मेरा भी जिक्र किया, ठीक है। एक ऑडियंस का मेंबर बुला सकता हूं, एक प्लीज, कोई बच्ची को लड़के को बुला लो, आओ।
कोई, को, जी जी आ जाइए, आ जाइए,
इन्होंने बोला इनके अध्यक्ष का नाम क्या है? अयूब खान। अयूब खान का स्टेटमेंट है, डेक्कन हेरल्ड में छपा हुआ है, क्या लिखा है जरा पढ़िए।
माइक माइक
We have no enemy. Open to joining hands with NDA for Lok Sabha elections.
NDA के साथ आने के लिए इनकी पार्टी तैयार है और ये दूसरों को बोल रहे पलट गए।
आप लेने को तैयार हैं?
अरे भाई सुनिए, ऐसा है, पहले तो समझ लीजिए, मैं तो
ये क्या?
वो
कह रहा हूं, मैं तो
जी जी जी।
सुन हाँ आप सुन लीजिए हाँ।
सुनिए, मैं मैं एक बार मेरी बात सुन लीजिए। इन्होंने कहा कि इन्होंने कहा,
आप भी कहां कहां से राज खोल देते हैं इन लोगों के।
अरे सुनिए ना, ऐसा है कि इनके यहाँ का, इनके यहाँ का, हाँ पूरा पढ़वा लेता हूँ, चलिए पूरा पढ़वाता हूँ।
पूरी तो पढ़वा दीजिए, पूरा पढ़वा दीजिए। नहीं आप पढ़ लीजिए, आप पढ़ लीजिए, हमें नहीं
अरे आप अब एक
अरे पूरा, अरे सुनिए सुनिए
पढ़ना, आप पढ़ लीजिए,
जी,
सुनिए, the Peace Party will contest 2024 Lok Sabha
आप पढ़ लीजिए।
अब पूरा मत पढ़िए, पढ़
अरे
elections as part of an
लिया
नहीं नहीं नहीं, जो न्याय की बात करेगा।
alliance. The party has decided to contest the elections in alliance with the NDA.
Hindi में अनुवाद।
No
Whoever gives us a stake, we are ready to go.
no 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 no, पूरा पूरा सब मीनिंग तो बता दीजिए।
ये लो स्टेटमेंट। अच्छा, आप
अब दस दस सेकंड, दस सेकंड, दस second, then I will come to you, मैं आपको जवाब लूंगा
हाँ हाँ ओके ओके,
अब देखिए, मैं तो केवल इतना कह रहा हूं कि यदि ये मानने को तैयार है, जो देश की जनता मान रही है और स्वीकार रही है कि नरेंद्र मोदी जी ही वो व्यक्ति है जिन्होंने आज भारत को उसके सच्चे स्थान पर ले जाने का, दसवें से पांचवें स्थान पर ले जाने का, गरीबों के लिए 11 करोड़ टॉयलेट बनाने का, गरीबों के लिए 10 करोड़ उज्ज्वला योजना देने का काम किया है।
मैं इसको काउंटर में कर देता हूं।
अगर ये हमारे विकास के काम को स्वीकारने के लिए तैयार है तो इस पर यह अपना एप्लीकेशन दे दे।
जी। लेकिन देखिए, बार बार जो कॉम्युनल कहा जाता है, कॉम्युनल कॉम्युनल कॉम्युनल, एक लाइन बोली जाती है कॉम्युनल है।
दस सेकंड।
अभी बोला गया कि शहजाद पूनावाला जी ने जय सिया राम के नारे से शुरुआत क्यों करी, प्रधानमंत्री मोदी ने पार्लियामेंट के सेशन में गए तो राम राम की बात क्यों करी। लेकिन ये जो कॉम्युनल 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 और सेकुलरिज्म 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 का एजेंडा बार बार बोला जाता है, आप सोच के देखिए, इस देश के अंदर एक नुपुर शर्मा थी जिसने कुछ खराब शब्द बोले एक विशेष धर्म के लिए, तो वो छुप कर बैठी है अपने घर में और वो बाहर नहीं निकल सकती, उसको पुलिस प्रोटेक्शन चाहिए। एक मुनव्वर फारूकी था जिसने प्रभु राम के बारे में क्या कुछ कहा था, वो एक बड़ा प्रोग्राम जीत गया, कितने हजारों की भीड़ उधर आ गई। तो अब सेकुलरिज्म क्या है, ये दो चीजें उसको बहुत अच्छे से दर्शाती हैं। तो ये भारत ही है जहां पर ये सब कुछ हो रहा है। और मैं आपके पास आता हूं क्योंकि आप पे बहुत सारे आरोप लग रहे हैं सत्यप्रकाश जी, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि ये राम राम की बात करना कॉम्युनल है और bjp कॉम्युनल है, और आप कॉम्युनल फोर्सेस के साथ कैसे हैं?
देखिए, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हमारे समाजवादी महान चिंतक रहे हैं इस देश के।
जी।
उन्होंने राम पर कुछ सांस्कृतिक पृष्ठ लिखे हैं, उसमें स्पष्ट उन्होंने कहा है कि राम का चरित्र इतना महान है कि राम नाम का मेला लगाया जाए तो मर्यादा नाम की वस्तु आप समाज को दे सकते हैं, समाज को सींच सकते हैं। राम संस्कृति के परिचायक हैं, राम सिर्फ अवतार नहीं है। तो इस तरह से इस घट घट में जहां राम फैला हो, अगर वहां कोई राम नाम कहता है तो आप उसको ये नहीं कह सकते तुम सांप्रदायिक हो। मैं किसी को नहीं बोला, मैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया से पढ़ा हूं, तो कभी किसी ने मुझसे नहीं कहा, किसी ने मुझे सलाम कहा, मैंने किसी को सलाम कहा, तो ये सांप्रदायिकता नहीं, ये संस्कृति है। इस संस्कृति से ओत प्रोत चीजों को भारत से आप अलग नहीं कर सकते, भारत को इन संस्कृति से अलग नहीं देख सकते।
अरे संस्कृति राजनीति में क्यों ला रहे हैं सर?
वो कह रहे हैं संस्कृति को
आप सुभाष चंद्र बोस का, आप रुक जाइए,
संस्कृति को राजनीति में ले आएंगे।
तीस सेकंड, तीस सेकंड दीजिए ना।
संस्कृति सुनिए, संस्कृति राजनीति संस्कृति की संवाहक होती है।
हाँ, संस्कृति
दिक्कत यह है कि आप स्टालिन से सीखते हैं।
बहुत बढ़िया, हम तो नहीं मानते इस, इस परिभाषा को।
दिक्कत क्या है, आप स्टालिन से सीखते हैं, आप स्टालिन से सीखते हैं, आप लेनिन से भी नहीं सीखते, आप स्टालिन के समर्थक हैं, आप आप माओ सेतुंग के समर्थक हैं।
संस्कृति तो पर्सनल है भाई, राम की पूजा पर्सनल है। हाँ, लेनिन को तो छोड़ो आप, लेनिन को तो आप नहीं समझ पाओगे। आप जो है, आप तो, आप तो भगवान राम को भी धोखा दे रहे हो।
संस, राजनीति संस्कृति की संवाहक होती है और बिना संस्कृति की राजनीति नष्ट हो जाती है।
आप लोग तो यहाँ खड़े होकर के,
बहुत जी।
कोई बिना संस्कृति की राजनीति किसी भी देश की वो लेफ्ट की भांति किसी दूसरे के गुलाम मानसिकता के साथ देश को आगे बढ़, आप गुलाम
नहीं नहीं नहीं, सुन लीजिए अब आप, अब आप सुनिए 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 सुनिए, कुछ नहीं है गुलाम मानसिकता, कोई गुलाम मानसिकता
आप अपनी टर्न पे बोलिए
हैं स्टालिन के,
नहीं है।
ना सर, आप अपनी टर्न, आप अपनी टर्न पे, आप दस सेकंड वेट करिए।
आप स्टालिन के गुलाम हैं। हम स्टालिन की मानसिकता का समर्थन कभी नहीं करते, हम समाजवादी मूल्यों का समर्थन करते और समाजवाद के सभी पुरोधा ने इस देश की तमाम संस्कृतियों के प्रति अपनी श्रद्धा व्यक्त की है, कभी उसका विरोध नहीं किया है।
जी। ओके ओके, एक सेकंड, एक सेकंड, जवाब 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 जवाब।
अब मैं बोलता हूं, समाजवादी विचारधारा, समाजवादी विचारधारा का एबीसी भी नहीं पता है मेरे जेडीयू के मित्र को कि what is socialism, what is the basics of socialism.
आपको नहीं मालूम है, आपको बिल्कुल नहीं मालूम है। आप डॉक्टर Ram Manohar Lohia को पढ़ लीजिए, आप डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को पढ़ लीजिए जिन्होंने राम ना, राम का मेला लगाने की वकालत करी।
जिन बच्चों ने नौवीं और दसवीं का इतिहास पढ़ा है उनसे पढ़िए आप पहले। और ये खड़े हैं, ये हैं सोशलिस्ट, ये हैं समाजवादी।
आपको बिल्कुल नहीं मालूम, आपको बिल्कुल नहीं मालूम।
आपने कहां समझा?
आप महामूर्ख हैं, आप महामूर्ख हैं, आप महामूर्ख हैं।
आप कब से हो गए? राम को दिखाएंगे संस्कृति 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 संस्कृति। अरे संस्कृति है, नहीं नहीं नहीं, अब आप सुन लीजिए।
आपको मैं कहना नहीं चाहता था कि आप महामूर्ख हैं, आप बिल्कुल नहीं पढ़े लिखे।
पर्सनल
नहीं नहीं, क्या आपने
स्टालिन के गुलाम, आप
लाइफ में
आप आपने आपने बोला आपने
माओ सेतुंग के गुलामों से
सुनिए, अब सुन, अब आप
बोला
मैं नहीं बात करता।
मुझे बोलने
समाजवादी पार्टी सच्ची सोशलिस्ट है इस देश के अंदर। अच्छा, ये आपने बोला, आपने बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी, आपने बोला समाजवादी पार्टी सच्ची सोशलिस्ट है, लालू यादव की पार्टी भी सच्ची सोशलिस्ट होगी?
भैया, लोहिया को कम से कम समाजवाद को समझते तो हैं भाई। ठीक है, हमारे आईएनडीआई के घटक दल हैं, पलटे नहीं कभी धर्म के नाम पे वोट के लिए।
मैं जानना चाह रहा हूं आपसे, लालू यादव जी की पार्टी भी सच्ची सोशलिस्ट होगी? इस देश में सोशलिज्म में यह सिखाया जाता है कि पहले आप मुख्यमंत्री बनो, फिर अपनी धर्मपत्नी को मुख्यमंत्री बनाओ, उसके बाद अपने बेटे को डिप्टी सीएम बनाए, अगल से बगल से अपने सब रिश्तेदारों को सांसद, मंत्री, तहसील का प्रमुख बना दो। क्या सोशलिस्ट राजनीति यह बताती है?
जी।
अगर बताती है तो सीने पे हाथ रख के बता दो कि यही है सोशलिज्म।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, अब मैं बताता हूं।
और इन लोगों का हक मारना सोशलिज्म है क्या?
नहीं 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 नहीं, लोगों का हक तो मैं अभी बताता हूं, लोगों का हक अभी बता देता हूं।
इन लोगों के पास, इन लोगों के पास, इन लोगों का हक नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, परिवारवाद मैं गिनाता हूं ना। अनुराग ठाकुर कौन है? है कौन? एक्स चीफ मिनिस्टर का बेटा, ठीक है। वसुंधरा राजे का बेटा कौन है? भाजपा में है। पंकज सिंह कौन है? गिनाऊं मैं पचास की लिस्ट कि कितना परिवारवाद भाजपा में है।
जय शाह, जय शाह,
हर हर जय शाह, जय शाह को उठा करके साहब जो पचास हजार रुपए का इनकम टैक्स रिटर्न भरते थे, आज वो साहब पहुंच गए
नहीं, वो तो काबिल, वो तो बड़े क्रिकेटर हैं, वो तो महान क्रिकेटर हैं, बहुत बड़े खिलाड़ी है वो।
अमीश, अमीश,
बीसीसीआई के चीफ। ये संस्कृति है, ये इनकी संस्कृति है,
जवाब जवाब एक सेकंड, शहजाद
अमीश,
ये उनकी
शहजाद,
विवेक जी,
संस्कृति है।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, क्योंकि bjp को बोला गया, एक सेकंड, शहजाद पूनावाला।
प्लीज भाटी जी मैं जवाब दे दूं। विवेक जी मैं जवाब दे दूं ना।
जी,
इन्होंने अभी कहा कि राजनीति में संस्कृति तेरा क्या काम, ठीक है। आपको पता होगा कि संविधान की ओरिजिनल प्रतिलिपियों में, कॉपी में प्रभु श्री राम, सीता और लक्ष्मण जी की तस्वीरें हैं, इंगित है। और आपको यह भी पता होगा, प्लीज बीच में मत बोलिए, आपने तो अभी तक अपने चिन्हों को नहीं मिटाया भाई, अब तो आप भी चौहान अभी भी हो, ये तो अभी भी चौहान है भाई, चौहान अभी भी है, तो कहां मिटा?
टीपू सुल्तान की भी है। टी, टीपू सुल्तान, अरे हाँ तो मैं तो कर रहा हूँ, अरे बताने तैयार है मैं, अब बता, वही तो बता रहा हूं।
सुन लिए ना, अरे भाई प्लीज।
इस जी जी जी
दूसरी बात, महात्मा गांधी को सबसे बड़ा आप राजनेता हमारे राष्ट्रपिता मानते हैं।
जी।
महात्मा गांधी जी की राजनीतिक परिकल्पना क्या थी? राम राज्य। उनका फेवरेट भजन क्या, भजन क्या था? रघुपति राघव राजा राम। उनके आखिरी शब्द थे हे राम। तो क्या उन्होंने गलत किया? वो सांप्रदायिकता। और आखिरी बात, ये है सीताराम येचुरी, ये है सीताराम येचुरी संस्कृति का पूरा पूरा वाहन करते हुए, बताइए, ये रहा सीताराम येचुरी।
ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, ये भी गांधी के शब्द थे। और गांधी का राम तुम्हारा राम नहीं है, तुम्हारा राम सिर्फ वोट बटोरने के लिए है।
कैसे?
महात्मा गांधी का राम राम है, वो पूजनीय है, वो प्रेमी है, वो देश की संस्कृति का प्रतीक है।
अभी राम पे भी बंटवारा, ये उनके राम, ये हमारे राम, राम सबके है, राम सबके है, राम सबके
तुम्हारा राम नहीं, तुम तो संस्कृति के नाम पे राम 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 वोट दो मुझको।
हाँ। अब राम को क्या अलग कर रहे हो?
हैं। ऐसा सुनिए, मेरे दो पंक्तियाँ मन में आई है, सुनिए
नहीं नहीं, राम की पर, राम की राम की कल्पना, शबरी के राम की कल्पना अलग हो सकती है, गांधी के राम की कल्पना अलग हो सकती है, लेकिन राम एक ही हैं जो निस्वार्थ हैं, जो भावों से बड़े हैं, और कहते हैं ना राम से बड़ा तो राम का नाम है।
अमीश जी, ऐसा है अमीश जी,
इसीलिए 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 तो ये देश है हमारा में रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, लेकिन मोदी ने राम का नाम लिया तो विपक्ष को राम नाम से भी दिक्कत हो गई। अगर भ्रष्टाचार का काम किया तो भ्रष्टाचार की बात से भी दिक्कत हो गई, यानी भ्रष्टाचार पे वार किया। आखिरकार इसके पीछे क्या राजनीति है? ब्रेक के बाद कुछ गंभीर सवाल उठ रहे हैं। वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ये देश है हमारा, और आज की ऑडियंस जोरदार है। एक बार जोरदार तालियाँ आज की ऑडियंस के लिए, और चर्चा की शुरुआत करते हैं इस दौर की, क्योंकि राम राज्य एक आइडल राज्य है, लेकिन सियासत भी प्रचंड रूप हम देख रहे हैं जिसमें हर तरीके के आरोप लग रहे हैं। अगर अलायंस में, जैसे पंज, जो चंडीगढ़ में हुआ, अलायंस में खटपट थी, ये बात भगवंत मान कह रहे थे कि एक थी congress, congress के नेता कह रहे थे कि हम आ, आम आदमी पार्टी को एक सीट नहीं देंगे, आम आदमी पार्टी के नेता कह रहे थे कि हम congress को एक सीट नहीं देंगे। उनके पार्षदों ने आपस में एक दूसरे को वोट नहीं दिया या फिर वोट खराब कर दिया, जो भी कहानी हुई। अब उसका सारा आरोप एनडीए पर है, bjp पे है। अब बताइए
देखिए, एनडीए पे कोई भी आरोप लगा ले, मैं लेफ्ट के भाई से कहना चाहता हूं कि लेफ्ट वालों को राइट कोई चीज दिखती नहीं है, उनको हमेशा कुछ उल्टा ही दिखता है। ठीक है,
जी।
जब तक सरकार
अब जिनकी अब
आज अब
चला रहे थे,
एक ये
देखिए ये गलत है, बहुत गलत है,
नहीं नहीं सर, जब तक सरकार
तरीका ठीक नहीं है, ये तरीका ठीक नहीं।
वो बीच में बोलते नहीं है।
चला रहे थे सोलह एमएलए के समर्थन थे, तब तक लेफ्ट सही था, तब तक सही था, तब तक लेफ्ट सही था।
विवेक, विवेक, बदतमीजी नहीं, बदतमीजी नहीं, बीच में चुप रहिए, बदतमीजी नहीं, आप बदतमीजी नहीं,
विवेक जी ये गलत है।
आप हमारे समर्थन से सरकार चला रहे थे सर, आप
आपके बीच में नहीं बोला मैं, आपके बीच में बोला नहीं मैं,
विवेक जी, विवेक जी समय
हमारे समर्थन से सरकार
बिल्कुल नहीं,
बर्बाद हो रहा है।
चला
विवेक जी,
बिल्कुल नहीं,
रहे थे,
विवेक जी, तीस सेकेंड,
बिल्कुल नहीं, आप
बिल्कुल
तीस सेकेंड,
बदतमीज हैं, आप
चला रहे थे आप। मैं बदतमीजी नहीं कर रहा,
विवेक जी, विवेक जी छोड़िए,
बीच में नहीं, बीच में क्यों बोल रहे हैं आप, बीच में क्यों बोल रहे हैं आप, बीच में नहीं,
मैंने कोई पर्सनल कमेंट नहीं किया। आप भी बोले थे, आप भी बोले थे,
शांति।
बीच में नहीं, बीच में नहीं,
विवेक आप आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए।
आपने हमारा समर्थन दिया था कि नहीं?
ये गलत है, ये गलत है। उनको
नहीं, मैं एक ही
बीच में नहीं, आप
तीस सेकेंड,
सवाल पूछ रहा हूं, आपने हमारा
अपने टाइम में बोलिएगा,
विवेक जी
समर्थन
आप अपने
आप अपने टाइम में बोलिएगा,
दिया था, आप बोलिए ना सर,
टाइम पे बोले, आप अपने टाइम,
आप अपने टाइम में बोलिएगा, आप अपने टाइम में बोलिएगा, आप अपने टाइम में बोलिए,
आप हमारे समर्थन से खड़े थे सर। अरे आपके पास उत्तर नहीं है, ये बोलिए आप।
आप अपने टाइम में बोलिए ना,
ये ये
हाँ, हमारे
यही बात,
अपने समय,
समर्थन से सरकार
बदतमीजी कर रहे हैं,
विवेक
चलाई सोलह एमएलए
ठीक
जी, विवेक जी,
लेकर के
है, इनको
विवेक जी,
लेफ्ट के।
अब आपका
कराइए, इनका माइक ऑफ कराइए,
विवेक जी शो शो
समर्थन नहीं है
इनका माइक ऑफ कराइए, मैं नहीं
खत्म भी कर,
जी।
बोलूंगा इस तरह से, आप
नहीं नहीं,
अरे नहीं आप आराम से,
अपना माइक ऑफ कर लीजिए,
मैंने
आराम से, आराम से आ जाओ।
मैं कह रहा हूं माइक ऑफ करिए, आप जबान बंद
आपसे प्रश्न पूछा, आपके पास उत्तर नहीं है।
अरे भाई
करिए,
आप
विवेक जी समय खत्म हो गया,
ये तरीका ठीक
बोलिए, आप बोलिए।
छोड़ो, आप अपने समय में बोलिए ना, चलिए
नहीं आपको, आप बीच में टपक रहे
नहीं, नहीं, आप उत्तर दीजिए इसका।
ठीक है ना, आपने बोल दिया
हैं
मैंने नहीं पूछा,
आप
बेवकूफ की तरह,
मेरा तो दस सेकंड का क्वेश्चन था, आपका उत्तर
भाई विवेक, अरे छोड़ो ना,
बेवकूफ की तरह आप
नहीं है।
अरे
टपक रहे हैं बीच में,
हाँ,
काहे आप ये कर रहे हैं, चलिए ना,
अच्छा एक सेकेंड, मेरा निवेदन
ये बेवकूफी आपको सिखाई किसने?
चलिए छोड़ो बात
नहीं नहीं, आपको किसने सिखाई?
अरे हम तो आप अपनी बात रख रहे हैं, आप अपनी विचारधारा किसी विदेशी मुल्क से लेकर आए, आपको मुबारक हो।
आ?
समस्या क्या है कि देखिए, जब राम के बारे में आप बात करें, मैथिली शरण गुप्त की एक बहुत अच्छी कविता है कि राम तेरा चरित ही स्वयं काव्य है, कोई कवि हो जाए सहज संभाव्य है। इस देश की जड़ों में अगर कोई संस्कृति पल रही है और कोई उसका संवाहक है तो उससे आप नफरत नहीं कर सकते, हम नफरत के खिलाफ हैं। अब आई गठबंधन की बात, अगर गठबंधन में एक सूत्रों में पिरोए गए सभी मोती एक समान नहीं दिखेंगे, एक विचारधारा के नहीं दिखेंगे और एक लक्ष्य के प्रति समर्पित नहीं दिखेंगे, तो वो गठबंधन नहीं टिक सकता है।
एक एक इंडिया गठबंधन पे आ, आ, इन व्यूअर्स के भी कुछ सवाल हैं और इनके भी कुछ सवाल हैं।
साधारण सी बात है।
आप अपना पॉइंट रखिए, क्या है?
है। इन्होंने अभी शहजाद जी ने बोला था जय श्री राम, इनको राम के नाम से इतनी नफरत क्यों है? सत्तर सालों से आपकी इंडिया अलायंस ने राज किया था, इंडिया congress ने, पास आपके मौका था, आप भी बनवाते राम मंदिर, आपको किस बाबर ने रोका था?
आपको किस बाबर ने रोका था?
बाबर ने या पावर ने?
जी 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 बाबर बाबर बोला।
अच्छा मुझे लगा पावर, मैंने बाबर सुन लिया कि इस किस बार
जवाब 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 विवेक जी, जवाब दस सेकेंड।
राम का मंदिर सुन लीजिए, सुन लीजिए, राम का मंदिर कोर्ट की प्रक्रिया से बना है, कोर्ट में एक केस लड़ा गया, हमारे देश का नाम ऊंचा हुआ है कि इस देश के अंदर माइनॉरिटीज हैं, उनको भी अगर अधिकार चाहिए तो कोर्ट के थ्रू मिलता है, हाँ या ना में।
जी
इसके लिए आप प्राउड फील करते हैं या नहीं? क्या आप खुश होते कि हम ढांचा तोड़ा और मंदिर खड़ा कर दिया? क्या इमेज आती भारत की इंटरनेशनल फोरम्स पे?
जी जी शहजाद शहजाद दस सेकेंड दस सेकेंड दस सेकेंड।
एक वाक्य, केवल एक वाक्य, और मैं वाकई विवेक जी का धन्यवाद दूंगा कि आज उन्होंने मेरे साथ तो कोई अन्याय नहीं किया, तो मैं मेरा समय भी पूरा उनको दूंगा।
नहीं नहीं,
इन्होंने कहा कोर्ट के आदेश से बना, बिल्कुल हम भी मानते हैं कोर्ट के आदेश से बना, परंतु बताइए कोर्ट के ही इस आदेश से कहा गया है तीन तलाक खत्म हो जाए ताकि महिलाओं को अधिकार मिले। क्या बोलते हैं विवेक जी, तीन तलाक कानून का समर्थन करते नहीं करते?
सुन लीजिए, सुन लीजिए, लेफ्ट
अरे
इस पर सुन लीजिए,
सुनिए सर, अरे भाई बोलने दो, बोलने दो,
बताइए, अभी बोला धर्म संस्कृति को नहीं मिलाना है, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, हम सेकुलर है,
देखिए
बोलने दो,
हम मार्क्सवादी
सुरताल दोनों मिले हुए
बोलने दो,
है, बताइए तो
हैं यहां पर। जी
बोलने दो।
बताइए।
दस सेकंड दस सेकंड।
ये वो पार्टी, ये वो पार्टी हमको शरिया सिखा रही है, सुन लीजिए, ये वो पार्टी हमको शरिया सिखा रही है।
अच्छा तीन सौ नहीं, सुनिए, अभी पंद्रह मिनट घुमाएंगे वो। नहीं नहीं, अभी पंद्रह मिनट घुमाएंगे वो।
नहीं नहीं, अब आप सुनिए सर, नहीं नहीं, अब आप सुन लीजिए,
नहीं नहीं, आपने बहुत डिस्टर्ब किया था, आपका कैसे सुन ले आपका?
अब अब आप दस सेकंड सुन लिए।
लेफ्ट के समर्थन से खड़े थे वो तो आप बता नहीं पाए।
चलिए बोलिए,
शरिया को प्रश्न हम करें, नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल,
अभी तो आपको और इनका तलाक हुआ हुआ है।
तलाक पर आएंगे नहीं, तलाक पे नहीं आएंगे।
कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन सर्वोपरि, बिल्कुल सुन लीजिए अब आप, कॉन्स्टिट्यूशन सर्वोपरि लेकर के जाइए, जो
जी जी।
ये घुमा दिया, ये घुमा दिया बीच में।
कोर्ट बो, बोलेगा। नहीं नहीं, ये वो लोग बोल रहे हैं जिन्होंने शंकराचार्य को गोविंद कौन कर दिया, ये वो लोग कह रहे हैं जिन्होंने हिंदू समाज से
आज शंकराचार्य के भक्त विवेक जी के लिए ताली बजा दीजिए।
अरे वैसे आप
शंकराचार्य को गोविंद कौन
शंकराचार्य के भक्त विवेक जी।
नास्तिक है, वैसे शंकराचार्य, क्योंकि सियासत है प्रचंड, हम विषय पे बात कर रहे हैं।
कर दिया।
मैं भाटी जी चाहता हूं कि आप भी साफ गोई से बात करें। इंडिया अलायंस के अंदर ये सबको दिख रहा है कि सब कुछ ठीक नहीं है। राहुल जी की यात्रा जहां जहां से चली, मैं एक मैप अगर आ, आ, अपने शब्दों से ड्रॉ करूं तो बंगाल से चली तो ममता रूठ गई और गठबंधन भी वहां टूट गया, नीतीश जी छूट गए और हेमंत सोरेन जी जेल चले गए, अब रांची पहुंचने वाली है यात्रा। तो क्या आपको लगता है कि वाकई स्थिति बहुत खराब हो गई है इंडिया अलायंस की? दैट्स अ वेरी, क्योंकि यूपी के अंदर भी अलायंस नहीं हो रहा है।
नहीं आपने, मैं पहले दो शब्द उस पर बोलना चाहूंगा। राम के ऊपर बहुत देर चर्चा हो गई और मुझे खुशी इस बात की है कि दोनों भाइयों ने मेरे राम के लिए गांधी का जिक्र किया, लोहिया जी का जिक्र किया, मैथिली शरण गुप्त का जिक्र किया। जिन जिस राम को हम मानते हैं उसी राम का इन्होंने जिक्र किया। शहजाद भाई ने कहा हम कहीं हे राम बोलते हैं, कहीं राम नाम सत्य बोलते हैं, कहीं राम राम जी बोलते हैं, लेकिन अपने वाला नहीं बताया। ये बोलते हैं मुंह में राम बगल में छुरी।
इनका वाले जो राम है, कैसे?
जी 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 जी
देखिए
उत्तर प्रदेश में अभी एक हज़ार पोस्ट निकली है आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की, उस एक हज़ार में सत्ताईस परसेंट से सीधे 270 बनती है ओबीसी की।
चलिए मैं मैं इस पे एक ही टिप्पणी दे देता हूँ।
ओबीसी को 100 सीट दी गई है।
मैं इस पे एक ही टिप्पणी
ये राम का नाम
जी।
ठीक है।
लेके ये अन्याय लगातार कर रहे हैं, लगातार अन्याय कर रहे हैं।
राजकुमार जी अगर अब मैं बोल लूँ देखिए ऐसा है कि आज मुझे मैं बताऊँ बाकी और कोई काम हुआ है नहीं हुआ इस देश में मुझे नहीं पता परंतु एक चीज़ आप मानिए कि मोदी है तो मुमकिन है कि जो कल तक कहते थे कि बाबरी मस्जिद वापस बनाएँगे और जो कहते थे कि राम भक्तों को गोलियाँ चलाकर हमने मार दिया और सरयू में डाल दिया आज वो राम का वखान और विश्लेषण करने लगे हैं। भाई इससे बेहतर क्या चाहिए आपको? और आखिरी बात आप मेरे भाई है पाँच सेकंड और पाँच मैंने आपके बीच में नहीं बोला एक भी शब्द मैंने आपके बीच में।
ये आपकी अज्ञानता है। नहीं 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 नहीं, आप
ये
मैं
गलत गलत बात बोलोगे तो विरोध
हाथ मिला रहे हैं क्या आप लोग?
मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं ये जानते कि व्यक्तिगत रूप से मैं इनको बहुत मैं
करना पड़ेगा।
जी जी।
उनसे प्रेम करता हूं ऐसे व्यक्तिगत रूप से। मैं इनसे कह रहा हूं कि चलिए जो गलतियां आपने पहले की वो आज सुधारने का एक अच्छा मौका है। मथुरा में और काशी में स्टैंड ले लीजिए। मथुरा में आप भव्य कृष्ण मंदिर चाहते हैं या नहीं चाहते बता दीजिए।
मेरा जवाब लेना आप इसका।
अब बताइए ना जो राम जी के विषय में गलतियां की है आज बोलिए कि आपकी याद यदुवंशी आप अपने आप को कहते हैं बोलिए मथुरा में मंदिर चाहते नहीं चाहते कृष्ण जी का मंदिर वहीं बनेगा ना।
ये तो एक अच्छा मौका है। ओके, राजकुमार भाटी का जवाब। ओके आ, आ, आपको लगता है राम नाम का क्रेडिट bjp ने लूट लिया?
अब बोलिए जय श्री राम के बाद जय
अमीश जी जवाब।
अगर आपको लगता है कि राम नाम का क्रेडिट bjp ने लूट लिया तो अगर आपको लगता है तो ज्ञानवापी पर और मथुरा पर क्रेडिट लीजिए, बोलिए डंके की चोट पर।
श्री कृष्ण।
कोई गलती हमने नहीं की थी, ना हमने विचारधारा बदली है। हमारे लिए देश में बहुत बड़ी बड़ी समस्याएं हैं, भूखमरी है, बेरोजगारी है, अशिक्षा है, अस्पतालों में दवाई नहीं है, पुलिस जाति कर रही है, रोजाना लूट हो रही है। उत्तर प्रदेश में 11 महिलाओं के साथ रोजाना रेप हुए हैं 2022 में। हमें ये समस्याएं हल करनी है। हमें धर्म के नाम पे, हमें धर्म के नाम पर समुदायों को लड़ाना नहीं है।
तो स्वामी प्रसाद मौर्य क्यों हिंदू धर्म को गाली देते हैं? क्यों श्री रामचरितमानस को गाली देते हैं आए दिन?
वही हमें धर्म के नाम पर, अब यही तो समस्या है, आप देश की बात सुनना ही नहीं चाहते, आप देश की बात लोगों तक पहुंचने देना नहीं चाहते।
तो स्वामी प्रसाद मौर्य क्यों रामचरितमानस को, हिंदू धर्म को गाली देते हैं? बिल्कुल देश की बात नहीं, स्वामी प्रसाद मौर्य क्या करना चाहते हैं? मैंने जी यही सब मैं बीच में क्यों कूदूंगा?
हाँ, आप आप बीच में कूदोगे, जवाब इन्हें देना चाहिए, जवाब इन्हें देना चाहिए।
अरे मेरा काम है बोलने का भाई, मेरा कार्यक्रम है।
आपका काम है सवाल पूछने का, आपका काम इनकी वकालत करने का नहीं है।
आप चाहते हैं सब चुप हो जाए और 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 जो और जो बात कहते थे कि हम हमारा राम से कोई परहेज नहीं था, मैं आपको एक नारा याद दिलाता हूं।
आपका काम भाज
एक नारा था, मिले मुलायम कांशी राम, हवा में उड़ गए जय श्री राम। हिम्मत है अगर तो 2024 में यह नारा लगा के दिखाए पूरा विपक्ष कि जो नारा लगाया था उस समय, क्योंकि अब वो माहौल नहीं है इसलिए वो नारा नहीं लगा सकते, क्योंकि पॉलिटिकली साफ हो जाएंगे। पॉइंट ये है। और मैंने इंडिया अलायंस पे आपसे सवाल पूछा था भाटी जी, और आपने इसका जवाब नहीं दिया। एक और मैं फैक्ट आपको बताता हूं, नाना पटोले, संजय राउत सामने बैठे थे, प्रकाश अंबेडकर ने खुले मंच से इस बात को बोला जिसमें समाजवादी पार्टी का नाम लिया, और मैं कोट कर रहा हूं, प्रकाश अंबेडकर ने कहा इंडिया अलायंस का इंडिया अलायंस लगभग खत्म हो चुका है। समाजवादी पार्टी उसकी आखिरी आखिरी पार्टनर थी, अब वो भी अलग जा रही है। ये बहुत खराब वक्त है, बताइए।
मैं पहले भी मैंने आपके शो में एक बार बोला, आदमी नहीं लड़ता है, मुद्दा लड़ता है। हमारा मुद्दा वही है, हम पीडीए पीडीए पे चुनाव लड़ रहे हैं।
पीडीए,
पीडीए के साथ लगातार अत्याचार हो रहा है, अन्याय हो रहा है, भेदभाव हो रहा है।
इंडिया अलायंस, इंडिया अलायंस का भविष्य,
इंडिया अलायंस वही है जो पीडीए की बात करेगा, जो जाति जनगणना की बात करेगा, जो सामाजिक न्याय की बात करेगा, जो आरक्षण में चोरी हो रही है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में,
पर वो तो सीटों की नहीं बात करे सर, प्रैक्टिकल बात करिए ना। भाटी जी, भाटी जी, भाटी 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 जी, देखिए मैं मैं तो बोलने दे रहा हूं, सवाल का तो जवाब दीजिए।
बोलने ही नहीं देते आप।
अब आप बताइए, आप बार बार कह रहे हैं मुद्दे की बात है, मुद्दे की बात है, अच्छी बात है, मुद्दे की बात है, सीटों का बंटवारा नहीं हो रहा है, पॉइंट ये है।
सवाल का ही जवाब दे रहा हूं,
मैंने बताया आपको, ममता जी, नीतीश जी दोनों दामन छोड़ चुके हैं, अब अखिलेश जी की बारी है।
इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। उत्तर प्रदेश में हम लड़ेंगे, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी लड़ेंगी, बिहार में तेजस्वी लड़ेंगे,
बहुत बड़ी बात है अपने आप में।
सब जुड़ जाएंगे,
महाराष्ट्र में दूसरे लोग लड़ेंगे,
अरे
सब जुड़ जाएंगे,
एक और, और सब bjp को हराएंगे,
उनका हाल बुरा हो गया है सुनकर। वो देखिए
एक बात,
क्योंकि मुद्दा लड़ेगा।
ये क्या हो गया, छन से जो टूटा ये सपना।
सबके सब, सबके सब भाजपा, भाजपा की कम्युनल नीतियों के खिलाफ सब लड़ रहे हैं।
ठीक है, अब ये तो
एक सेकेंड,
गठबंधन ऐसे ही होता है।
इंडिया, जो प्रकाश अंबेडकर ने बात बोली इंडिया अलायंस के समापन पर, उस पर आपकी लाइन।
देखिए, हाँ मैं मैं देखिए इनका जवाब दे दूं, 20-25 सेकंड ही लूंगा और फिर आप बाकी का समय लीजिए। देखिए ऐसा है कि ये कहते हैं क्या है कि हमें संविधान बचाना है इसलिए एक साथ होना है। अब बताइए, बंगाल में congress कहती है तृणमूल संविधान पर खतरा है, पंजाब में congress कहती है आम आदमी पार्टी संविधान पर खतरा है, और केरल में यह बयान लेकर आया हूं कि congress पार्टी ने तो यहां तक कह दिया, विजयन जी वैसे हमारे घोर राइवल है पर कभी हम ऐसी शब्दावली नहीं इस्तेमाल करते। मैं दिखा रहा हूं इनके सामने कि ये गुंडों की पार्टी है लेफ्ट के बारे में, और congress जो कम्युनिस्ट चीफ मिनिस्टर है वो सेडिस्ट और कावर्ड है, मतलब मानसिक रूप से वो बहुत ही घटिया व्यक्ति है और कावर्ड है, कायर है। ये congress ने उनके लिए कहा, मेरे लिए नहीं कहा।
ये सेलेक्टिव, सेलेक्टिव कोटेशन से कुछ नहीं।
अब सुन लीजिए प्लीज प्लीज विवेक जी, विवेक जी, विवेक जी, अरे यार विवेक भाई क्या तरीका है।
लेकिन लेकिन मेरे को ऑडियंस के कुछ सवाल लेने हैं। अब एक सेकंड, एक सेकंड, आखिरी दौर है, क्या सवाल है, क्या सवाल है, एक सेकंड, अब ऑडियंस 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 बोले
अच्छा एक सेकेंड भाई,
भ्रष्टाचार पे कार्रवाई हो रही है तो अपोजिशन पार्टी को इतनी दिक्कत क्यों हो रही है?
जी।
आ, मैं अठारह का हो गया हूँ और चौबीस में मैं पहली बार वोट करूँगा। तो मेरा bjp प्रवक्ता से सवाल ये है कि चौबीस में किन मुद्दों पर मैं bjp को वोट करूँ, राम मंदिर को छोड़कर, धर्म के नाम
बहुत अच्छा सवाल, अच्छा
मैं आपको बता रहा हूं, आप
पर राजनीति को छोड़कर मैं किन मुद्दों
अच्छा अच्छा सवाल, अच्छा सवाल
बहुत
पर वोट करूं?
है।
अच्छा,
दस सेकंड, दस सेकंड में जवाब, फिर और सवाल ले रहा हूं मैं जी।
आप किस मुद्दे पर वोट करेंगे पूरा जवाब सुनिए। आप वोट करेंगे गीता पर। गीता क्या है पता है? जी फॉर ग्रोथ, दसवें से पांचवें स्थान पर पहुंचे, तीसरे स्थान पर जा रहे हैं। आई फॉर इनोवेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, दुगने रेट से इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है। अभी हमने ग्यारह करोड़, ग्यारह लाख करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च किए, अटल सेतु से लेकर दुगने रेट से हाईवे, दुगने रेट से expressway. T for technology, digital सेतु।
अरे उन्होंने बेवकूफ बना दिया, तुम सिर मुंडी हिला रहे हो।
आज आप यूपीआई यूज करते हैं, आज आप यूपीआई यूज करते हैं कि नहीं करते?
इन्होंने बना दिया बेवकूफ आपको, फिर से इन्होंने फिर से बेवकूफ बना दिया आपको।
डिजिटल पेमेंट का मजाक उड़ाया गया, प्लीज आप मत बीच में बोलिए, प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं। और ए फॉर आत्मनिर्भर भारत, हम लोग एक समय पर डिफेंस इंपोर्ट करते थे, आज डिफेंस एक्सपोर्ट कर रहे हैं सोलह हजार करोड़ का।
कोई आत्मनिर्भर नहीं है। कल के बजट में, कल के बजट में ना,
अमेरिका से अभी भी ले रहे हो।
जवाब मिला आपको?
क्या तरीका है भाई,
देखिए
कल के बजट
क्या
एक सेकंड, एक सेकंड,
में स्मॉल एंड
तरीका है?
एक सेकंड
मिड,
सर हम सबसे पूछना चाहते हैं, जैसे वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट आई है और कोर इंडिया एट कोर्स है, मतलब सेक्टर्स हैं, उसमें गिरावट आई है
जी।
बहुत बढ़िया।
और क्या कहलाता है, इनके बारे में आप क्या कहना चाहते हो? और एक एक बात, इन इनके
सवाल सवाल क्या है आपका? यही सवाल है।
यही इनइक्वालिटी।
बारे में इनके बारे में आप चर्चा करें ना। और और राम मंदिर की बात है, देखिए वो जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने दिया था, आपने मानते हैं ना, इंडिपेंडेंट सुप्रीम कोर्ट है ना, है कि नहीं है ना? तो वो तो, तो आपका फैसला कैसे हुआ राम मंदिर पे? वो सुप्रीम कोर्ट जो
भाई इस बच्चे के लिए तालियां बनती हैं, जबरदस्त तालियां बजाइए।
ठीक है, ठीक
अमीश जी जवाब दे दूं,
हाँ।
ठीक है, आप आपका दस सेकंड में सवाल, फिर आप एक और एक और सवाल ले लेते हैं।
अमीश जी जवाब दे दूं। हाँ, मैं तो मान्यवर, मैं तो मान रहा हूं कि हम लोगों के सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है और उसी प्रकार से अभी कोर्ट ने कहा है कि तहखाने में ज्ञानवापी के पूजा अर्चना होनी चाहिए। क्या ये स्वीकारने को तैयार है? पूछ लीजिए एक एक करके, एक एक करके पूछ लीजिए। अब इनको क्या प्रॉब्लम है?
जी जी
अब इनको केवल राम से नहीं, इनको महादेव से भी प्रॉब्लम है, तो इसमें मैं कुछ
जवाब दे दूं?
ठीक है, ज्ञान ज्ञानवापी ओके ओके, समय समय समय
नहीं कर सकता, परंतु मेरी बात पूरी हो जाने दीजिए, मेरी बात हो। अरे भाई, उनका इनइक्वालिटी वाला भी
कोर्ट का कोर्ट का इतना सम्मान करते हो तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में फैसला सुनाया कि ओबीसी के साथ भेदभाव हुआ और वो अड़सठ सौ अड़सठ
जी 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 ज्ञानवापी में आपका स्टैंड क्या है? ज्ञानवापी में आपका स्टैंड क्या है?
ओबीसी पे भी बोल देता हूं,
सौ ओबीसी को नौकरी पे इनका स्टैंड क्या है?
मुलायम सिंह यादव ने रुकवाया था। मुलायम sir sir
ओबीसी को नौकरी पे इनका स्टैंड
ओबीसी पे भी बोल देता, अरे
sir sir
क्या?
ओबीसी पे भी बोल देता हूं,
छह हजार आठ सौ छह हजार आठ सौ ऑर्डर दिखाओ, ऑर्डर दिखाओ, और मौखिक ऑर्डर कुछ नहीं होता, सरकार मौखिक ऑर्डर से नहीं चलती।
आप बोलेगा मुलायम सिंह यादव ने जो पूजा, ये व्यूअर्स एक आपकी जानकारी के लिए मौखिक ऑर्डर था, कमाल की बात है। मुलायम सिंह यादव ने पूजा रुकवाई तो स्वीकार कर लेना।
तो ठीक है, स्वीकार रहे ना, स्वीकार कर रहे ना।
अभी ज्ञानवापी की जो अभी ये फैसला हुआ उसको स्वीकार कर रहे हैं ना?
जो कोर्ट फैसला करेगा वो सबको मानना चाहिए, सबको मानना चाहिए।
नहीं कर दिया कोर्ट ने फैसला ना।
अखिलेश जी ने तो कंडेम किया है।
कहता रहा हूं, जो कोर्ट फैसला करेगा वो सबको मानना चाहिए।
एक सेकंड, मैं आपको
ओके सुनिए,
अभी आगे कोर्ट बचे हैं,
सुनिए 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 सुनिए,
आगे अभी वाला तो फैसला
अभी
अच्छा आगे कोर्ट
मानेंगे ना।
हाई कोर्ट है,
बचे हैं।
अभी तो आपको लगता है जो रात को उस दिन रोज रात को साढ़े बारह बजे एक बजे पूजा हुई उसको वो आपको स्वीकार है।
सुप्रीम कोर्ट है। जो कोर्ट फैसला, जिसको पूजा अच्छी लग रही है पूजा करे, हमें नौकरी अच्छी लग रही है हम
जी जी जी
सुनिए सुनिए सुनिए,
नौकरी मांगेंगे।
आखिरी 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 समय है,
अमीश जी टेन सेकंड दीजिए मुझे।
नहीं नहीं एक सेकंड अमीश जी, अमीश जी एक सेकंड अमीश जी, ये बहुत खतरनाक स्टेटमेंट है।
लेकिन एक एक बाइट, लेकिन जी जी क्या खतरनाक है?
इन्होंने कहा जिसको नहीं मैं बता, मैं, मैं बता, अरे भाई मैंने आपका सुना, मुझे बोलने तो दो, मेरे बीच में क्यों बोल रहे हो?
हाँ और क्या इसमें गलत क्या है? आपको नमाज अच्छी लग रही है नमाज पढ़ो।
इन्होंने अभी कहा, उन्होंने अभी कहा कि पूजा जिसको अच्छी लगे वो पूजा करे, नौकरी दोनों साथ साथ नहीं चलते। मेरी बात सुनिए, नौकरी पर जाने से पहले अधिकतम लोग जो है पूजा करके जाते हैं। मैं बताता हूं उसका कारण क्या है। ये लोग बार बार कहते हैं ना राम और विकास एक साथ नहीं चल सकते। जब तक विवादित ढांचा था तो हमारा one billion dollar foreign exchange था, हमारी अर्थव्यवस्था दो या तीन परसेंट पे ग्रो करती थी, हमारा डेट था और हमारा हाईएस्ट इन्फ्लेशन था।
इनइक्वालिटी पे उत्तर दे दो उस लड़के का, इनइक्वालिटी पे उत्तर दीजिए आप पहले उस लड़के का।
आज जब राम मंदिर बन रहा है तो दसवें से पांचवें स्थान पर अर्थव्यवस्था पहुंची है।
उत्तर नहीं है तुम्हारे पास, उस लड़के ने पूछा है, उत्तर दो।
आज सबसे ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, आज सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट है। क्यों बीच में बोलते हैं यार?
इनइक्वालिटी पे उत्तर दो, इनको बोले इनइक्वालिटी पे उत्तर दें।
देखिए देखिए एक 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 बाइट,
इनइक्वालिटी में भी सुन लीजिए
प्रश्न उस बच्चे ने इनइक्वालिटी पे
क्योंकि क्योंकि ये
भाई विवेक, आप,
पूछा।
मुद्दा भाटी जी ने उठाया था।
आप गलत कर रहे हो, आप मर्यादाओं को भंग कर रहे हो।
Arvind Kejriwal ने एक महत्वपूर्ण, एक बात महत्वपूर्ण बात बोली है Arvind Kejriwal जी ने। पहले वो बाइट को सुनिए और उसके बाद शहजाद पूनावाला और विवेक श्रीवास्तव आपका रिएक्शन लूंगा मैं।
इन्होंने जो चुनाव के साथ खिलवाड़ करना शुरू किया है, इन्होंने जो जनतंत्र के साथ खिलवाड़ कैमरे के अंदर पकड़े गए, अगर ये चंडीगढ़ जैसे छोटे से चुनाव में इतनी बड़ी गड़बड़ कर सकते हैं तो ज़ाहिर है लोकसभा के और विधानसभा के चुनाव में तो पता नहीं कितनी बड़ी गड़बड़ करते होंगे।
शादाब, माफ करिए, शहजाद पूनावाला, इस बात का जवाब जो Arvind Kejriwal ने बोला है,
देखिए केजरीवाल जी की बातों को क्या भरोसा किया जाए?
वो कह रहा है कि इतनी बड़ी पार्टी हमारा मैंडेट चोरी कर रही है।
ऐसा है कि जिन्होंने शराब में घोटाला, शीश महल में घोटाला, बस में घोटाला, कक्षा में घोटाला, यहां तक कि मोहल्ला क्लिनिक के ड्रग्स और दवाई और टेस्टिंग में भी घोटाला किया हो, तो आज तो यह पूछा जा रहा है कि अगर आपने चोरी नहीं की है तो चोर की मूछ में तिनका क्यों आप ed के सामने जाते नहीं?
शबरा कार्यक्रम
और पूरे अलायंस का चरित्र देखिए ना, ए फॉर अटैक करते।
शुक्र है आपने दाढ़ी नहीं बोला, शुक्र है आपने दाढ़ी नहीं बोला,
सुनिए, हाँ नहीं दाढ़ी नहीं, उनकी मूछ है तो मूछ में ही चोरी तिनका होगा चोरी का। और सुन लीजिए, ऐसा है कि मैं इनसे पूछना चाहता, एक प्लीज प्लीज, इन्होंने एक बार
क्योंकि आपके तीन
मफलर में कह दो, मफलर में।
प्लीज दस सेकेंड, इन्होंने अन्ना हजारे की उंगली पकड़कर मंच पर बैठते थे इंडिया अगेंस्ट करप्शन में।
जो प्रवक्ता है उनकी दाढ़ी है ना, इसलिए बोला।
उस समय पर आशुतोष जी इस चैनल में हुआ करते थे, जो बाद में पत्रकार से पॉलिटिकल बन गए और पॉलिटिकल से आज भी पत्रकार के रूप में पॉलिटिकल काम कर रहे हैं, वो छोड़ दीजिए। उन्होंने कहा था कि हम तो पहले जांच के पहले इस्तीफा कराएंगे। आज लालू प्रसाद यादव कन्विक्टेड है, पवन मुड़ी कन्विक्टेड है, ये नहीं कि आरोप लगे दोषी पाए गए, उन पर तो छोड़िए, और अपने कोर्ट में बेल नहीं मिल रही है संजय सिंह मनीष सिसोदिया को।
देश के ऊपर ज्यादा बड़ी समस्या है और उस समस्या का नाम है भाजपा।
ए, ए, अच्छा, लालू यादव
अब सुन लीजिए,
देश के सामने सबसे बड़ी समस्या भाजपा है।
कन्विक्टेड है कि नहीं है? अच्छा ये बताइए विवेक जी, दस सेकंड में जवाब, लालू यादव कन्विक्टेड है कि नहीं है?
हम्म देखिए कन्विक्टेड हैं।
तो बस उनके साथ आप है कि नहीं है?
मैं तो मैंने नहीं, सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, मैं इन्हीं Arvind Kejriwal को कोट करूंगा।
उनके साथ आप है कि नहीं है? ना ना, जस्ट दूसरा सवाल, दूसरा सवाल, दूसरा सवाल।
हाँ हाँ जी
देखिए लालू यादव कन्विक्टेड है, इन्होंने बोला हाँ। अच्छा, आप उनके साथ हैं कि नहीं है? लालू जी के साथ है आप?
बिल्कुल हैं, सौ प्रतिशत हैं, और इसलिए हैं,
खत्म हो गई कहानी।
नहीं इन,
इसलिए
ये कोर्ट का
इन, इनसे तो
हैं, सुन लीजिए।
सम्मान है, ये कोर्ट का सम्मान
पूछिए।
नहीं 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 नहीं, Arvind Kejriwal का वो स्टेटमेंट भी मैं कोट कर देता हूं।
है।
नहीं, केजरीवाल अगर bjp ज्वाइन कर लेते ed नहीं जाती फिर।
जब उनसे पूछा गया कि आप एंटी congress थे, आप एंटी अदर पार्टी थी, तो Arvind Kejriwal ने कहा कि
अगर केजरीवाल bjp ज्वाइन कर लेते ed वापस आ जाती वहां से।
ठीक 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 है,
दुनिया की सबसे, इस वक्त जो हमारे देश की सबसे बड़ी समस्या है वो भाजपा है।
बिल्कुल। आखिरी राउंड, आखिरी राउंड, आखिरी एक मिनट, आखिरी एक मिनट।
इनइक्वालिटी पे उत्तर नहीं दिया, जय श्री राम जय श्री राम कर रहे हैं, इनइक्वालिटी पे कोई उत्तर नहीं है।
ज्ञानवापी, ज्ञानवापी के ऊपर आपका क्या कहना है? ज्ञानवापी के ऊपर आपका क्या कहना है?
ज्ञानवापी पे हमारा वही कहना है कि अदालत को फैसले इंसाफ के साथ देने चाहिए और मुझे उम्मीद है कि अदालत जो है, ऊपरी अदालत सुप्रीम कोर्ट इंसाफ करेगा और जो कोर्ट का फैसला आएगा, जैसा कि अब सुन लीजिए, नहीं सुन लीजिए, जिस जिस तरह सु, सुन लीजिए, मैं वही बता रहा हूं, मैं शायद वो व्यक्ति था जिसने बाबरी मस्जिद के लिए कॉन्स्टिट्यूशनली लड़ने की बात कही, लेकिन हमने कभी भी कोई बात ऐसी नहीं की जो देश की आ, अंदर नफरत का माहौल हो, किसी को भी नुकसान हो, कोई भी बात हो।
पर तिरानवे में पूजा तो रोकी थी ना, 93 में मुलायम सिंह यादव ने पूजा रोकी थी ना मौखिक ऑर्डर से। जी,
हाँ, कोई भी लड़ाई है कानूनी रूप से लड़िए, जिसको मंदिर के लिए लड़ना लड़िए, हम बिल्कुल हम मस्जिद के लिए लड़ेंगे, वो उसके लिए लड़ें।
तो कानूनी रूप से ही लड़ी जा रही है लड़ाई तो।
लेकिन सवाल ये है जो आज केजरीवाल जी और हेमंत सोरेन के पे कार्रवाई हो रही है ना, अगर ये ट्वीट कर देना कि मैंने bjp के साथ जा रहा हूं मैं, तो ed वापस आ जाएगी रिटर्न।
जवाब, जवाब, जवाब। ऐसा है कि ed पार्टी देख के कार्रवाई कर रही है, आखिर आखिरी है, क्योंकि ऐसा क्यों हो रहा है कि इन चेहरों को देखिए आप पीछे, एक तो मोदी जी हैं, दूसरे ममता बनर्जी हैं, हेमंत सोरेन हैं, Arvind Kejriwal हैं, सब ED विपक्षियों के घर की डोर बेल क्यों बजा रही है शहजाद भाई?
सवाल जी। हम्म।
मतलब कुछ तो होगा ऐसा।
ऐसा है ऐसा है कि 14 से पहले अमीश जी का शो देख लेना, जब भी तब चर्चा होती थी भ्रष्टाचार पर तो इन्हीं लोगों के चेहरे होते थे, क्योंकि कुछ लोगों का चरित्र चाहे सत्ता में हो सत्ता के बाहर हो, वो हमेशा भ्रष्टाचार करना ही होता है। और अगर इसका प्रूफ नहीं, चलिए मैं बाकी सब छोड़ देते हैं। मैं, अरे भाई सुन लीजिए, भाई सुन लीजिए, बीच में मत बोलिए।
अरे गलत भैया।
मैं केवल एक ही चीज पूछना चाहता हूं, आज आज राजनीतिक पटल पर एक ही आदमी कन्विक्टेड है, वो है लालू प्रसाद यादव। उस पर क्या स्टैंड है लालू प्रसाद यादव पर? तो स्वयं Arvind Kejriwal ने बोला था। और जहां तक शराब घोटाले की बात है तो सुप्रिया श्रीनेत और congress पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि congress पार्टी मानती है कि Arvind Kejriwal करप्ट है।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग यहां पर आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम में आने के लिए, पार्टिसिपेट करने के लिए।
धन्यवाद।
फिलहाल इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करते हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम को देखने के लिए। जय हिंद।